और लास्ट सेशन में लास्ट तीन या दो सॉरी तीन सेशन हुए थे ना हमारे। तो उसमें या सभी को गुड आफ्टरनून जय भीम, विज्ञानी, चंदा, बॉबी यस सो लास्ट के कुछ सेशन में हमने क्या सीखा था? Simple equation right simple equation सीखा था। और uh, उसके बाद उसका एक रिलेटेड टॉपिक है अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन तो उसमें इक्वेशन जो अलजेब्रा में होते हैं उसको कैसे सॉल्व करें और एडवांस टाइप के जिसमें कि दो वेरिएबल हो तीन वेरिएबल हो तो वो सारी चीज़ें हम देखने वाले बट उसको थोड़ा टाइम लगेगा मतलब दो तीन सेशन तो भी हमें साथ में लगेंगे उसके। सो, आज मैं एक छोटा टॉपिक है हमारे बीच में जिसका कि नाम है Ratio वो आज हम स्टार्ट करते हैं ठीक है? तो Ratio ये आपको हमेशा आपका मतलब हर एग्ज़ाम में आपको Ratio पे क्वेश्चन मिलेंगे ठीक है? और हम भी इसका एडवांस टॉपिक सीखेंगे Ratio का यूज़ और Ratio के सारे बहुत सारे एग्जांपल भी हम इसमें देखेंगे। बट जैसे कि आपको पता ही ये Foundation Course है सो basic से हम जाएँगे इसमें तो इसके एक दो सेशन में आपका ये Ratio टॉपिक खत्म हो जाएगा, ठीक है? इसमें प्रपोर्शन फिर इनवर्सली प्रोपोर्शनल डायरेक्टली प्रोपोर्शनल ये सारी चीज़ें हम इसमें सीखेंगे। सो Ratio क्या होता है? देखो, कोई भी दो चीज़ें हम क्या करते हैं, हमेशा लाइफ में कंपेयर करते हैं, ये मेरे से बड़ा है, ये मेरे से छोटा है, या फिर इसके पास मेरे से ज़्यादा नोटबुक है, इसके पास मेरे से ज़्यादा पेंसिल है या पैसा है, जो भी है, ठीक है? इसको मेरे से ज़्यादा मार्क्स मिले ऑफ कोर्स जो हम एग्जाम्पल हमेशा देते हैं, ये टॉप आया, ये कम आया। तो ये जब हम करते हैं तब हम क्या करते हैं, हम क्या करते हैं, इन दोनों को कंपेयर करते हैं, ठीक है? तो कंपेयर करने के दो तरीके होते हैं, ठीक है? जैसे कि मान लीजिए अपने पास अगर, एक मिनट मुझे जरा, ओके, Ratio, ये नया टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है? अगर मान लीजिए दो पर्सन है, एक है ए और दूसरा है बी, ठीक है? ए के पास पांच सौ रुपए है, ठीक है, और बी के पास मान लीजिए आप इसके पास, इसके पास पांच सौ है और इसके पास तीन सौ है। आप एक दोनों को कंपेयर कैसे कर सकते हैं, ठीक है? जैसे कि पहले तो मैं इनका डिफरेंस ले सकता हूँ, ए माइनस बी ले सकता हूँ, यानी कि पांच सौ माइनस थ्री हंड्रेड, तो ये कितना आएगा, दो सौ। तो ये दो सौ रुपए ज्यादा है किसके पास, ए के पास। तो इसको मैं कंपेयर कैसे कर सकता हूँ, मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि A has two hundred rupees more than B. तो ये एक तरीका हो गया हम दोनों का। इस केस में हम क्या करते हैं, डिफरेंस लेते हैं। डिफरेंस यानी जो भी इन दोनों के वैल्यू में डिफरेंस है वो हम लेते हैं। दूसरा एक तरीका हो सकता है, जैसे कि मैं ए को बी से डिवाइड करता हूं। मान लीजिए यहाँ पे देखिए ए का वैल्यू है पांच सौ और बी का है बी का कितना है यहाँ पे वैल्यू, ये छः दिख रहा था, इसको मैं पाँच बना देता हूँ बराबर। तो ये है पाँच सौ और बी का है तीन सौ, ठीक है। तो इसको मैं अगर सॉल्व करूँ, ये दो ज़ीरो इसके साथ कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, पाँच गुना, ठीक है। तो तो इसमें हमें क्या हो सकता, क्या कर सकते हैं, इन दोनों का हमें एक Ratio मिल गया। तो इससे क्या हो गया कि किसी एक अमाउंट से अगर दोनों का अगर हम कॉमन डिफरेंस ले लें, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, इसको अगर हम ऑल सॉल्व करें तो ये आपका ये Ratio दोनों का हम डिवाइड करने के बाद आपका ये Ratio क्या आ गया आपका फिफ्टी फाइव बाय थ्री, है ना। तो इन दोनों का Ratio क्या बन गया आपका फाइव इज टू थ्री, है ना। तो इसको अगर आप, मैं और सॉल्व करूँ इसको, ठीक है, फाइव बाई थ्री, तो इसको कैसे लिख सकता हूं मैं, इसको अगर हम डिवाइड करें, जैसे यहाँ पे देखिए थ्री, इसको अगर डिवाइड करें थ्री वन ज़ा थ्री, यहाँ पे दो बचेंगे, फिर मैं यहाँ पे डेसिमल लूंगा, है ना, फिर यहाँ पे जीरो दे सकता हूँ, तो यहाँ पे कितना आएगा थ्री सिक्स ज़ा एटीन, ठीक है, फिर दो बचेंगे, फिर ये क्या आ जाएगा, तो लमसम हम क्या लिख सकते हैं कि इन दोनों को डिवाइड करने के बाद मेरा क्या आता है वन बाय सिक्स, ठीक है। तो इसको मैं कैसे पढ़ सकता हूँ, इसको मैं कैसे पढ़ सकता हूँ, यहाँ पे वन बाय सिक्स आया, इसको अगर मैं रीअरेंज करके लिखूं तो कैसे लिख सकता हूँ, ए वन पॉइंट सिक्स, ये बी यहाँ पे इधर मल्टीप्लाई होगा, तो इसका मतलब क्या है, ए के पास जितना जो पैसा है वो बी के कितना गुना है, 1.6, या फिर अगर हम अप्रोक्सीमेटली बात करें तो ए का जो पैसा है वो अप्रोक्सीमेटली बी के डेढ़ गुना पैसा है। मतलब जितना पैसा ए के पास है यानी पांच सौ रुपए, ये इसके लगभग क्या है, डेढ़ गुना है बी के, ठीक है, ठीक है। तो Ratio अगर हम दो क्वांटिटीज को अगर डिवाइड करके हम कंपेयर कर रहे हैं, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, डिफरेंस लेके कंपेयर कर रहे हैं ना, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, डिवाइड करके कंपैरिजन कर रहे हैं, तो ये क्या होगा आपका, इसको ही हम क्या कहते हैं, Ratio कहते हैं। यानी कि अगर इसको शॉर्ट में कहना है कि सपोज दूसरा एग्जांपल देखूं मैं, कि मान लीजिए ए के पास चार सौ रुपए है और बी के पास सौ रुपए है, ठीक है, दोनों को मैं डिवाइडेशन लूं तो ये क्या आ जाएगा, four hundred divided by hundred, ये कितना आएगा फोर बाय वन, यानी कि फोर बाय वन यानी फोर, तो A equal to four times of B. इसका मतलब क्या है कि ए का जो पैसा है वो बी के कितना गुना है, चार गुना है। तो ये क्या हो गया आपका Ratio. तो दो क्वांटिटीज को अगर हम डिवीज़न से कंपेयर करते हैं, यानी डिवाइड करके अगर कंपेयर करते हैं तो वो क्या होता है आपका? Ratio होता है, ठीक है? तो इससे हमें क्या पता चलता है? ए और बी का रिलेशन, ठीक है? यानी कि अगर मैं आपको, अभी आपको पता चल गया ए क्या है आपका, बी के चार गुना है। तो अगर मैं आपको बी की वैल्यू सौ देता हूँ तो ए की वैल्यू क्या बन जाएगी? फोर, और बी की वैल्यू हंड्रेड रखिए तो कितनी बन जाएगी? चार सौ, ठीक है? अब मैं अगर बी की वैल्यू आपको 200 देता हूँ तो ए की वैल्यू क्या बन जाएगी? इस इक्वेशन में रखिए फोर इंटू फोर इंटू यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी है? 200, तो ये कितना आ जाएगा? 800। और आप इनकी वैल्यू कुछ भी बन जाए, लेकिन अगर आप इसका Ratio लोगे, ए बाई बी करोगे, फिर से ए की वैल्यू यहाँ पे कितने? 800, और इसके हिसाब से बी की वैल्यू कितनी है? 200। इन दोनों को अगर आप सॉल्व करोगे तो आपका Ratio वही आ जाएगा, एट बाई टू यानी क्या आ जाएगा? फोर बाई वन, और वही हमारा Ratio स्टार्टिंग से है। तो वैल्यू कुछ भी रहे लेकिन Ratio उनका क्या रहेगा? सेम रहेगा। तो Ratio आपको समझ में आया फ्रेंड्स? Ratio क्या होता है, इसका डेफिनेशन भी हम देखेंगे, ठीक है। और देखिए इसको और, और कैसे लिखा जा सकता है, जैसे कि देखिए अभी मैं लिखता हूं फिफ्टीन बाय ट्वेल्व, ठीक है, ये मेरा एक Ratio है फिफ्टीन बाय ट्वेल्व। लेकिन मैं इसको, आपको पता है, मैं इसको भी तीन से डिवाइड कर सकता हूँ, इसको भी तीन से डिवाइड करता हूँ। तो इनको मैं तीन से डिवाइड करूंगा तो क्या रहेगा यहाँ पे, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री फोर जा क्या रहेगा ट्वेल्व। तो इसको मैं और डिवाइड करके बाद मेरा Ratio फाइनली ये क्या बन जाएगा, फाइव बाय फोर। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं रिडक्शन, यानी कि इसका जो सिंपलेस्ट फॉर्म है, मतलब छोटा से छोटा फॉर्म है, उस फॉर्म में इसको कन्वर्ट करना, ये क्या होता है आपका रिडक्शन होता है। तो इन दोनों का वैल्यू क्या रहेगा, सेम ही रहेगा, फिफ्टीन बाय ट्वेल्व यानी आपका क्या है फाइव बाय फोर। क्योंकि आप जब इसको रिड्यूस करते हो तो इसमें से जो कॉमन वैल्यू है, जैसे कि फिफ्टीन यानी क्या लिख सकता हूं मैं, फिफ्टीन को कैसे लिख सकता हूं मैं, फिफ्टीन को कैसे लिख सकता हूं फाइव इंटू थ्री, और ट्वेल्व को कैसे लिख सकता हूं फोर इंटू थ्री। तो इन दोनों को जब मैं डिवाइड करता हूं, क्या five into three divided by four into three, तो इन दोनों में जो कॉमन फैक्टर होता है यहाँ पे क्या है तीन, तो ये क्या होते हैं कैंसिल होते हैं, और आपका Ratio क्या बचता है five five by four. I hope कि जो हम बेसिक डिस्कस कर रहे हैं आपको समझ में आया होगा। अभी यहाँ पे देखिए आपको Ratio का डेफिनेशन दिया है, जैसे कि in our daily life many times we compare two quantities of same type. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, सेम टाइप यानी क्वांटिटीज कंपेयर करना। अगर यहाँ पे कह रहा है कि हम रोजमर्रा की जिंदगी में हमेशा दो क्वांटिटीज को हम क्या करते हैं कंपेयर करते हैं, है ना, और वो क्वांटिटीज कैसे होते हैं सेम टाइप के। इसका मतलब क्या है हम आगे देखेंगे, ठीक है। जैसे कंपेयर हम कैसे करते कर सकते हैं दो तरीके से, जैसे कि कंपैरिजन बाय डिफरेंस, जैसे कि मैंने आपको बताया आप डिफरेंस यानी कि सब्ट्रैक्शन करके कंपेयर कर सकते हो।
जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है, दो लोग हैं ए और B collected flowers, A collected 30 flowers and B collected 45 flowers. A ने 30 फूल जमा किए और बी ने 45 किए। So we may say B collected 15 flowers more than A. तो आपको यहाँ पे दिया है कि ए ने 30 कलेक्ट किए और बी ने 45 किए। तो आपको यहाँ से दिख रहा है कि बी ने ए से क्या किए, 15 फूल ज्यादा कलेक्ट किए। मतलब आप, आपने ये जो डिफरेंस लिया कैसे लिया, सब्ट्रैक्शन करके, ये एक तरीका हुआ है। तो इससे हम, हम ए और बी को कंपेयर कर पा रहे हैं, राइट। और एक तरीका क्या होता है, कंपैरिजन बाय डिवीजन, हम डिवाइड करके कंपेयर करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, दो चीजों का यहाँ पे कंपैरिजन हो रहा है, एक कार का और मोटर बाइक का, और उनके मतलब उनके प्राइस का, ठीक है। A cost of car is rupees two lakh and fifty thousand and that of a motor bike is rupees fifty thousand. एक कार है जिसकी कीमत है ढाई लाख और एक मोटर बाइक है जिसकी की कीमत है पचास हजार। If we compare by division, अगर हम इन दोनों को कंपेयर करते, जैसे कि कार की कीमत है क्या है, दो लाख पचास हजार, ठीक है, और बाइक, बी फॉर बाइक की कीमत कितना है, पचास, ठीक है। अभी आपको डिफरेंस से देखना है तो आप सीधा बोल सकते हो कि कार की कीमत दो लाख से ज्यादा है, किससे, बाइक से। लेकिन आपको आप डिवाइड करोगे, कार की कीमत को बाइक की कीमत से डिवाइड करोगे तो क्या बनेगा, ये दो लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय पचास हजार, ये चार जीरो इसके साथ कैंसिल, यहाँ पे बचेगा पच्चीस बाई फाइव, ये बचेगा फाइव बाई वन। इसका मतलब क्या हो गई कि आपकी जो कार की कीमत है वो क्या है, पांच गुना है किसके, बाइक के, बराबर। इसका मतलब क्या है, एक कार की कीमत में आपके पांच बाइक आ जाएंगे, ठीक है, ये समझ गए। तो यहाँ पे दिया है आपको Ratio मिल गया five to one. So we can say that cost of car is five times the cost of motor bike. इससे हम क्या कह सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्या रिलेशन मिल गया कि कार की जो कीमत है वो क्या है, पांच गुना है किससे, बाइक की कीमत है उसके पांच गुना, ठीक है। तो आपको क्या कहते हैं, this comparison by division is called ratio. तो हम दो क्वांटिटी को अगर उनको डिवाइड करके कंपेयर करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, Ratio कहते हैं, है ना। जैसे कि यहाँ पे हमने कार की कीमत को बाइक की कीमत से कंपेयर किया, डिवाइड करके कंपेयर किया, वो हमें मिल गया फाइव टू वन, राइट। तो ये हो गया आपका Ratio.
ठीक है? और दूसरा एक इंपॉर्टेंट, जैसे कि आपको पता है कार और बाइक की कीमत का Ratio है वो आया था फाइव टू वन। इसको हम कार का और बाइक का Ratio कीमत का, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये कोलन का साइन लगा के, ठीक है। इसका मतलब यही है C by B equal to five by one, दोनों का मतलब सेम है। और जैसे मैंने आपको ये डेफिनेशन में हमने देखा था two quantities of same type, हम Ratio में डिवाइड किसको करते हैं, क्वांटिटीज ऑफ सेम टाइप। उसका मतलब क्या होता है, ये देखिए, ये उसका मतलब होता है two quantities can be compared only, only if they are in same unit. तो ये क्या कह रहा है, अगर आप दो क्वांटिटी का Ratio तभी ले सकते हो जब उन दोनों का Ratio सेम हो। जैसे कि मान लीजिए एक आदमी है जिसका नाम है ए, वो रोज क्या करता है, सपोज यहाँ पे देखिए ए आदमी है वो रोज एक किलोमीटर चलता है, ठीक है, और दूसरा एक आदमी है जो रोज 500 मीटर चलता है। तो आप इसका Ratio निकालना है तो आप वन बाय फाइव हंड्रेड ऐसा नहीं निकाल सकते, ये गलत हो गया। आपको क्या कहा है यहाँ पे कि इन दोनों को जिसको आपको कंपेयर करना है उनका यूनिट क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। या तो आप ये मीटर को किलोमीटर में कन्वर्ट कीजिए या फिर ये किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कीजिए, ठीक है, इसको आप याद रखिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखिए ये एक किलोमीटर यानी क्या होता है, हजार मीटर, आपको पता है, तो आप इसको कंपेयर कर सकते हो, आप Ratio निकाल सकते हो ए का बी के साथ। कैसे, एक, एक दिन में ए हजार मीटर जाता है यानी एक किलोमीटर और बी 500 मीटर, दोनों का ये यहाँ पे ये दो जीरो गए, यहाँ पे बच गया दस बाई फाइव यानी हो गया टू बाई वन। तो ए का डिस्टेंस और बी का डिस्टेंस दोनों का अगर हम Ratio ले तो वो कितना आता है, टू बाई थ्री। क्लियर है। और दोनों मिलके टोटल कितना डिस्टेंस ट्रैवल करते हैं, अगर आपको निकालना है ए बाई बी कितना है, टू बाई वन, तो दोनों मिलके कितना डिस्टेंस कवर करते हैं, ए करता है दो यूनिट और ये करता है एक यूनिट, यानी ए प्लस बी कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, थ्री यूनिट। कैसे आया ये, ए का दो और बी का एक, यानी क्या होगा ये टू प्लस वन, इन दोनों को हमने ऐड किया, ठीक है। I hope कि ये आपको क्लियर है। ये बेसिक में किसी को कुछ डाउट है? <clears throat> जैसे यहाँ पे देखिए पी के पास क्या है, दो केजी टोमेटोज है और क्यू के पास है कितना है, मान लीजिए इसके पास 500 ग्राम है।
तो आपको पूछा गया है कि इनका Ratio निकालो P बाय क्यू का, इनका जो जितना इनके पास टोमेटोज है उसका Ratio निकालिए। तो इसको आप दो डिवाइडेड बाय पाँच सौ नहीं करोगे, आप क्या करोगे इसको, आप क्या करोगे, जो P के पास दो केजी है और Q के पास जो 500 ग्राम है, है ना, दोनों का यूनिट सेम कीजिए। ये दो केजी यानी कितना होता है, 2000 ग्राम, ठीक है, और ये 500 ग्राम तो है। अब ये दोनों सेम यूनिट में आ गए। अब इसका आप Ratio निकाल सकते हो P बाई क्यू, ये क्या बन गया आपका 2000 डिवाइडेड बाय 500, ये दो जीरो इसके साथ गए, बचेगा क्या 20 डिवाइडेड बाय 5, तो P बाई फोर का Ratio, P बाई क्यू का Ratio बन गया फोर इज टू वन, ठीक है। मतलब इसका मतलब क्या है, इसको मैं ऐसे लिखता हूं, ये Q इधर मल्टीप्लाई में जाएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर इंटू क्यू। इसका मतलब क्या है, P के पास Q से चार गुना टोमेटोज है, मतलब इसके पास जितने टोमेटो हैं, P, Q के पास जितने टोमेटो है उसके चार टाइम्स किसके पास है, B के पास, ये इसका मतलब है, ठीक है। I hope कि ये आपको क्लियर होगा, इसमें किसी को डाउट है? ठीक है। अभी हम जो सीखा है इस पे हम क्वेश्चन देखते हैं। अभी क्या करना है आपको, find the ratio of following. पहले आपको इनका Ratio निकालना है। पहला क्या है आपको इनका Ratio निकालना है, मतलब 81 बाय है ना 108, ये डिवाइडेड बाय 108, इसका इसके साथ Ratio निकालना है, मतलब इसको डिवाइड करो, ठीक है। दूसरा देखिए इसको 98 बाय 63, ठीक है। तीसरा क्या है आपका, तीसरा है आपका 33 किलोमीटर का 121 किलोमीटर के साथ Ratio निकालना है। बस ये ऑलरेडी Ratio में इसको आप और रिड्यूस कर सकते हो क्या, ये देखिए, बाकी कुछ नहीं, ठीक है। अभी इसको हम किससे डिवाइड कर सकते हैं, 9 से, नाइन नाइन जा एटी वन, और यहाँ पे कितना आएगा नौ, नाइन वन जा नाइन, नाइन टू जा एटी, तो यहाँ पे ये क्या बच गया नाइन बाई ट्वेल्व। इसको और हम कम कर सकते हैं, रिड्यूस कर सकते हैं, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा क्या आता है आपका ट्वेल्व, तो ये क्या बन गया आपका Ratio थ्री बाय फोर, ठीक है।
क्लियर है फ्रेंड्स? तो ये Ratio आपका क्या बन गया? थ्री बाय फोर। सेम इसको देखिए, ये क्या है? 98 बाय सिक्सटी थ्री, इसको हम सात से डिवाइड कर सकते हैं। सेवन नाइन दा सिक्सटी थ्री, सेवन वन जा सेवन, दो बच गए, ट्वेंटी एट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बचेगा? सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, तो ये आपका Ratio क्या बन गया फ्रेंड्स? ये बन गया फोर्टीन बाय नाइन। इसको और हम कम नहीं कर सकते, तो ये Ratio बन गया आपका फोर्टीन बाय नाइन, ठीक है। अब दोनों का यूनिट क्या है? सेम, यहाँ पे भी किलोमीटर है, यहाँ पे भी किलोमीटर, यानी हम सीधा इन दोनों को डिवाइड कर सकते हैं। तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री और इलेवन इलेवन जा वन ट्वेंटी वन, ये वन ट्वेंटी वन इलेवन का स्क्वायर है, तो इनका Ratio क्या बन गया? Eleven by three, sorry three by eleven. Clear है? क्लियर है फ्रेंड्स आपको? अभी लास्ट वाला देखिए, लास्ट में इसको मिटा देता हूं मैं, है ना। तो लास्ट वाला देखिए, इसको हटा देता हूं यहां से ताकि हम ये लास्ट वाला सॉल्व कर पाए, ठीक है। यहाँ पे हमें जगह हो जाएगी। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या करना है आपको? Ratio निकालना है, किसका? 30 मिनट का, किसके साथ? 45 मिनट के साथ। अभी दोनों का यूनिट मिनट्स में है तो कोई दिक्कत नहीं, हम सीधा इनको डिवाइड कर सकते हैं, किसको? 30 को 45 से। तो इसको कैसे लिखेंगे हम? 15 टू जा थर्टी, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, तो ये के Ratio क्या बनेगा? टू बाय थ्री। क्लियर है? ठीक है, ये आपका Ratio बनेगा। सिंपल है ना, इसमें किसी कुछ डाउट है? समझ में आ रहा है? ठीक है। अगर मैं आपको ये देता, सपोज मान लीजिए मैं आपको दूसरा कोई नंबर देता, सपोज आपको कहता है four, sorry A B C D, ये आप, आपको एक और एडिशनल देता, जैसे कि आपको बोलता कि 45 मिनट्स और क्या टू आवर का, सॉरी इसको मिटा देता हूं, 45 मिनट्स एंड टू आवर का Ratio निकाले। इनका Ratio आप कैसे निकाल दें? इनका Ratio क्या आएगा बताइए मुझे। 45 मिनट्स और दो आवर का Ratio बताइए।
Three by eight okay एक आंसर आया। तो इसमें हमें क्या करना पड़ता है? अब देखिए, इनका Ratio निकालना है 45 मिनट और ये है टू आर. अभी यहाँ पे यूनिट है मिनट, यहाँ पे आर है। एक तो इसको आर में कन्वर्ट करो या फिर इसको मिनट में। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं? ये 45 मिनट हम ऐसे रख देते हैं। ये जो टू are है, इसको हम मिनट में कन्वर्ट करते हैं। तो एक घंटा यानी कितने मिनट होते हैं? साठ मिनट। तो दो घंटा यानी कितना हो जाएगा? दो से मल्टीप्लाई कीजिए तो ये क्या बनेगा? पैंतालीस डिवाइडेड बाय वन ट्वेंटी। अब इसको हम दोनों भी मिनट में आ गया, पैंतालीस मिनट और ये हो गया 120 मिनट। इसको हम डिवाइड करते हैं, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव, फिफ्टीन एट जा वन ट्वेंटी। तो आपका इन दोनों का Ratio क्या बन गया? थ्री बाई एट। क्लियर है ये? थ्री बाई एट क्लियर है आपको? थ्री बाई फोर नहीं, three by eight, Lavkush, three by eight, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है। In a class there are twenty boys and forty girls, what is the ratio of, पहला क्वेश्चन है number of boys to number of girls, ठीक है। दूसरा है B number of girls to the total number of students, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन है number of boys to the total number of students, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या दिया है, एक क्लास है जिसमें कि कुछ बॉयज है, राइट, कुछ गर्ल्स है, और इन दोनों के मिला के जो टोटल नंबर बनेगा वो टोटल हो जाएगा। लड़के कितने हैं? बीस, बराबर, और गर्ल्स कितने हैं? फोर्टी। तो दोनों मिला के इस क्लास में टोटल कितने स्टूडेंट्स हैं? सिक्सटी, बराबर। अब हम क्वेश्चन की तरफ जाते हैं। पहला क्वेश्चन आपको क्या पूछा है? नंबर Ratio किसका? Number of boys to number of girls, यानी आपको बी फॉर बॉयज और जी फॉर गर्ल्स इन दोनों का Ratio पूछा है। तो सीधा लिखिए, बॉयज कितने हैं? बीस, और गर्ल्स कितने हैं? फोर्टी। तो ये क्या आ जाएगा? वन बाई टू, ठीक है। पहला तो आसान था, दूसरा भी आसान है, बस देखिए वर्डिंग देखिए उसकी ध्यान से, ठीक है। अब number of girls to total number of students, अभी हमें पूछा है कि गर्ल्स और जो टोटल स्टूडेंट है उनका Ratio. तो गर्ल्स कितने हैं? फोर्टी, और टोटल स्टूडेंट कितने हैं? कितने हैं? सिक्सटी। आप फोर्टी नहीं लोगे, टोटल स्टूडेंट कितने हैं? टोटल दोनों मिला के सिक्सटी, तो फोर्टी का सिक्सटी के साथ Ratio लोगे तो कितना आ जाएगा? टू बाय थ्री। क्लियर है? और लास्ट सी वाला क्या है? Number of boys to the total number of students. अभी आपको Ratio किसका पूछा है? बी बाय बी फॉर बॉयज का टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट के साथ। तो बॉयज कितने हैं? बॉयज है 20 और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं? कितने हैं? 60। तो ये कितना आएगा? 1/3। क्लियर है? इसमें किसी को डाउट? इसमें किसी को डाउट है फ्रेंड्स? प्लीज बताइए। समझ में आए तीनों तीनों क्वेश्चन? अगर होगा तो पूछिए, हम इसको देख लेते हैं। ठीक है, आपको एक मिनट देता हूँ, आप देखिए, और जिसको जो भी क्वेश्चन में डाउट होगा प्लीज उसका नंबर डालिए, मैं देख लेता हूँ, आपको फिर से रिपीट कर देता हूँ, प्लीज बताइए। अगला क्वेश्चन देखें फिर। ओके, ये है नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी इसके लिए मैं आपको दो मिनट देता हूँ, आप इसको जि-, जितने भी आपको आते हैं क्वेश्चन इसको ट्राई कीजिए, फिर दो मिनट के बाद मैं इसको आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ। तब तक आप इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। पहला क्वेश्चन है, Ravi walks six kilometre in an hour while Roshan walks four kilometre in an hour. ठीक है, दो लोग हैं रवि और रोशन, ये एक घंटे में छह किलोमीटर जाता है, ये चार किलोमीटर। आपको पूछा what is the ratio of distance covered by Ravi to the distance covered by Roshan. तो Ratio पूछा है किसका, इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस। ठीक है, दूसरा, length of pencil is 18 centimetre and its diameter is 8 mm. What is the ratio of diameter of pencil to that of its length? आपको डायमीटर का लेंथ के साथ Ratio पूछा। ठीक है, अभी यहाँ पे यूनिट पे भी ध्यान देना है, यहाँ पे सेंटीमीटर में है, यहाँ पे एमएम में है। ठीक है, इसको ध्यान से कीजिए। अब देखिए ये आपका क्वेश्चन है फोर्थ, सॉरी ये दूसरा और ये तीसरा होना था, नंबरिंग गलत हुआ थोड़ा, माफी चाहता हूं मैं आपकी। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है, Saurabh takes 15 minutes to reach school from his house. तो सौरभ अपने घर से स्कूल में जाने के लिए 15 मिनट लेता है। और आगे है, Sachin takes 1 hour to reach school from his own home. Sachin को 1 घंटा लगता है। तो आप पूछिए, आपको पूछा है find the ratio of time taken by Saurabh to the time taken by Sachin. तो आपको Ratio पूछा किसका, सचिन का टाइम और सौरभ का टाइम। ओके, 2 मिनट लीजिए और इसको सॉल्व। ओके, देखिए पहला एग्जांपल देखिए, पहला है रवि, सॉरी ये है आपका रवि, जो कि एक घंटे में सिक्स किलोमीटर जाता। दूसरा कौन दिया है आपको? रोशन। और ये एक घंटे में क्या जाता है? चार किलोमीटर। तो इन दोनों का Ratio पूछा है। अभी दोनों का भी जो डिस्टेंस का यूनिट है सेम है, और दोनों का भी जो ट्रैवल टाइम है, ये भी एक घंटा चलता है और ये भी एक घंटे का दिया है। तो इनका Ratio यूनिट का तो कोई इश्यू नहीं है। तो इनका Ratio क्या आ जाएगा सीधा? किसका पूछा है आपको? What is the distance cover by Ravi to Roshan मतलब रवि का पहले ऊपर आएगा, Ravi upon distance cover by Roshan. Ravi ने कितना किया है? सिक्स और ये फोर। ठीक है तो ये कितना बनेगा? थ्री बाय टू। अगर आपको पूछा होता रोशन का डिस्टेंस और इसका Ratio रवि के साथ तो क्या बनता है ये? तो रोशन का कितना है? फोर और रवि का कितना है? सिक्स। तो ये क्या बनेगा? टू बाय थ्री। ठीक है? ठीक है, ये था पहले का। अगर ये उल्टा पूछा होता तो ये ऐसा बनता, ठीक है, लेकिन आपको रवि बाय रोशन पूछा था तो ये आएगा। अब ये दूसरा वाला, ठीक है, आपको क्या पूछा? लेंथ ऑफ़ पेंसिल पेंसिल का जो लेंथ है, इसको मैं लिखता हूँ, यहाँ पे कितना है? 18 सेंटीमीटर है। And its diameter D for diameter लिखता हूँ, इसका कितना है? 8 एम mm है, ठीक है 8 एम mm। तो आपको पूछा what is the ratio of diameter of pencil to that of length आपको पूछा है ratio diameter of pencil to length के साथ, ठीक है। अभी यहाँ पे डायमीटर दिया है एम mm में और लेंथ है सेंटीमीटर में, तो आप ये सेंटीमीटर को एम mm में कन्वर्ट कीजिए। तो आपको पता है वन सेंटीमीटर यानी कितना होता है? टेन एम mm, ठीक है, मिलीमीटर। तो इसको दस से हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो ये कितना बनेगा? 180 मिलीमीटर। तो डायमीटर कितना है? 8 और ये कितना है? 180, बराबर, राइट। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा ये? इसको दो से डिवाइड करो तो कितना आएगा? 90, ठीक है। फिर और डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा? टू बाय फोर्टी फाइव। तो इन दोनों का Ratio कितना आया? Two by forty five, correct. यही आया आपका। आपके क्या आंसर आए? अच्छा, ये आपने सॉल्व ही नहीं किया, किसी ने इसका आंसर ही नहीं लिया, ठीक है। इसका ये आएगा एट अपॉन वन एटी, ठीक है। डायमीटर आपको मिलीमीटर में दिया था। अब ये लास्ट वाला क्वेश्चन, इसको मैं मिटा देता हूं मैं। अब क्या करता है सौरभ जो है, सौरभ क्या करता है? पंद्रह मिनट लेता है। किसके लिए? स्कूल तक पहुँचने के लिए, उसके घर से स्कूल तक पहुँचने के लिए। और सचिन जो है, वो क्या लेता है? वन आवर लेता है। कहाँ तक? उसके घर तक पहुँचने के लिए। तो आपको पूछा है find the ratio of time taken by Saurabh to the Sachin. तो आपको Ratio पूछा है किसका? सौरभ का सचिन के साथ Ratio, बराबर? तो अभी यूनिट सेम कीजिए तो एक यहाँ पे मिनट है, इसको भी मिनट में कीजिए। एक घंटा यानी कितने मिनट होता है? सिक्सटी मिनट। एक घंटा वन आवर यानी होता है सिक्सटी मिनट, राइट? और एक मिनट यानी कितना होता है? सिक्सटी सेकेंड्स, ठीक है? तो अभी दोनों का यूनिट सेम है, सचिन पंद्रह मिनट लेता है और ये सिक्सटी, तो ये कितना आएगा? वन बाय फोर। तो इन दोनों का Ratio कितना आया है? वन बाय फोर, ओके, ठीक है, ये क्लियर है? ठीक है फ्रेंड्स, आप पूछ रहे हो कि सेकंड क्वेश्चन समझ में नहीं आया, कुछ फ्रेंड्स को सेकंड क्वेश्चन समझ में नहीं आया, ओके उसको ठीक है। एक पेंसिल है, ठीक है, पेंसिल का लेंथ दिया है, सपोज ये आपकी पेंसिल है, ठीक है, ये आपकी पेंसिल है मान लीजिए, और सपोज ये ऐसा निकाला, तो ये इसकी जो ये लंबाई है ये होती है लेंथ, और वो आपको कितना दिया है? 18 सेंटीमीटर। और आप इधर से देखोगे तो ये ऐसा सर्कुलर होगा, तो इसका जो ये डिस्टेंस होता है ये होता है आपका डायमीटर डी, यहाँ से यहाँ तक ये जो डिस्टेंस होगा डी, ये आपको कितना दिया है? 8 एम एम मिलीमीटर। और आपको पता है वन सेंटीमीटर क्या होता है? 10 मिलीमीटर। तो आपको पूछा है the length of a pencil is 18 centimetre and its diameter is 8 mm, what is the ratio of diameter? आपको पूछा है Ratio, यहाँ पे मैं डी फॉर डायमीटर लिया है मैंने और एल फॉर लेंथ। तो आपको Ratio किसका पूछा है? डायमीटर का, किसके साथ? Diameter of pencil to that of its length. तो ये डायमीटर का Ratio इस लेंथ के साथ, यानी कि आपको ये पूछा है डी बाय एल, तो लिखिए सीधा। बट आपको अभी एल कितना लेंथ जो है सेंटीमीटर में दिया है, तो आप इसको मिलीमीटर में कन्वर्ट कीजिए, तो एक सेंटीमीटर यानी 10 मिलीमीटर होता है, तो 18 यानी कितना होगा, मल्टीप्लाई 10 कीजिए तो ये आएगा 180। तो डायमीटर है 8 और ये आएगा 180। क्लियर? अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए, दोनों को दो से डिवाइड कीजिए तो टू फोर ज़ा एट और ये कितना आएगा? ये आएगा नाइन्टी। तो ये क्या आएगा? फोर बाय नाइन्टी। इसको और करूँगा तो दो से डिवाइड होगा तो ये क्या हो जाएगा? फोर टू टू ज़ा फोर और फोर्टी फाइव टू ज़ा नाइनटीन। तो ये कितना आएगा आपका? Final ratio D by L equal to, sorry, final ratio D by L equal to कितना आएगा? Two by forty five. Clear हुआ? क्योंकि आपको पता है डायमीटर आपको दिया है एट मिलीमीटर और लेंथ आपको दिया था वन एटी मिलीमीटर। इसको आपने सॉल्व किया तो फाइनल Ratio आपका क्या आया? D by L two by forty five. Clear है? ओके, अगला क्वेश्चन देखिए। इसमें किसी, ये तीनों में किसी कुछ डाउट है? बाकी कुछ नहीं, आपको सिंपली डिवीजन करना है, बाकी कुछ नहीं है ना, बस यूनिट का ख्याल रखना है, बाकी कुछ नहीं इसमें। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, ये आपका है। Cost of toffee of a toffee is 50 paisa and cost of chocolate chocolate is rupees 10. Find the ratio of cost of toffee to the cost of chocolate. तो आपको इन दोनों का Ratio पूछा है, ठीक है। 15 पैसा है और यहाँ पे 10 रुपए है। In school there were sixty sorry 73 holidays in one year. एक साल में वहाँ पे 73 हॉलीडेज है। फिर आपको पूछा है what is the ratio of number of holidays to the number of days in one year. ठीक है, आपको हॉलीडेज एक साल में कितने हैं उसका Ratio किसके साथ, the number of days. और आपको पता है एक साल में कितने दिन है, अगर नॉर्मल है नॉन लीप ईयर है तो कितने होते हैं, 365 डेज। ठीक है, इसका Ratio आपको इसके साथ लेना है। <clears throat> ठीक है, अभी यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको क्या दिया है, Ravi and Rani <clears throat> sorry started business and invested money in ratio two is to three. After one year the total profit was rupees forty thousand. एक साल के बाद उनके पास प्रॉफिट आया चालीस हजार का। It was then decided that profit will divided in the ratio of their investment. तो ये जो प्रॉफिट है ये डिवाइड कैसे होगा, इस Ratio में। और इन्वेस्टमेंट यानी क्या होता है, जितनी वो लागत होती है वो बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, है ना, स्टार्टिंग में जो पैसा वो लगाते हैं हर एक अपने, यानी कि रवि और रानी जितना लगाएगी वो उनकी होगी इन्वेस्टमेंट। तो ये चालीस हजार इन्होंने ऐसा डिसाइड किया कि हम क्या करेंगे, इसको इस Ratio में डिवाइड करेंगे। ठीक है, तो आपको पूछा है what will be shares of Ravi and Rani out of total profit. तो आपको पूछा है रवि को कितना मिलेगा शेयर, यानी कितना पैसा रवि को मिलेगा और रानी को मिलेगा। ठीक है, जैसे कि यहाँ पे देखिए, पहला क्वेश्चन आपका है, एक टॉफी की कीमत है आपकी टी फॉर टॉफी, यहाँ पे लेता हूँ कितना है पचास पैसा। ठीक है, और एक चॉकलेट की कितना है, इसको मैं सी फॉर चॉकलेट कंसिडर, ताकि हमें लिखने में आसानी जाएगी, एक है दस रुपया। ठीक है, तो ये है पैसा में और ये है रुपए में, तो दोनों को आप क्या करो, एक यूनिट में कन्वर्ट करो। तो ये जो रुपया है इसको मैं पैसा में कन्वर्ट करता हूं। आपको पता है, सॉरी, सी फॉर यहाँ पे मैं चॉकलेट कंसिडर करता हूँ और जिसकी कीमत है दस रुपया, और टी फॉर टॉफी तो इसकी कीमत है पचास पैसा। ठीक है, तो आपको पता है एक रुपया यानी कितना होता है, वन रुपी यानी कितना होता है, कितना होता है फ्रेंड्स, वन रुपी यानी होता है आपका हंड्रेड पैसा। तो ये रुपया है, इसको पैसा में कन्वर्ट कीजिए, तो दस इसको सौ से मल्टीप्लाई कीजिए तो कितना हो जाएगा ये हजार पैसा। ठीक है, अभी ये पचास पैसा हो गया। और आपको Ratio कितना पूछा है, Ratio आपको टॉफी का cost of toffee to the cost of chocolate, तो आपको Ratio पूछा है टी अपॉन सी का Ratio. तो टी की कीमत कितना है पचास और चॉकलेट की कितनी है एक हजार पैसा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बचेगा, ये क्या बचेगा, इसको हम करेंगे तो फिफ्टीन टू द हंड्रेड, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन बाय ट्वेंटी। तो इन दोनों का Ratio कितना है, cost of toffee is to cost of chocolate, इनका Ratio कितना है टी बाय सी, इसका Ratio आपका कितना है वन इज टू ट्वेंटी। ठीक है, क्लियर है, ये था आपका पहले का सॉल्यूशन। अब दूसरा क्वेश्चन, अभी एक साल में उसको वहां पे in a school there were 73 holidays, holidays कितने हैं एक साल में, कितने हैं 73, right. What is the ratio of number of holidays to to the number of days in one year. आपको इसमें क्या पूछा है, जितने हॉलीडेज है उसका Ratio किसके साथ, किसके साथ, जितने एक साल में दिन होते हैं। और आपको पता है डेज इन वन ईयर, एक साल में कितने दिन होते हैं, तीन सौ पैंसठ। तो आपको Ratio इन दोनों का पूछा है, तो इसको एच को मैं हॉलीडे को एच लेता हूँ और नंबर ऑफ डेज को डी लेता हूँ, तो ये क्या आ जाएगा 73 का 360 के पास साथ Ratio. ठीक है, और ये आपको ये क्लियर में आया, ये समझ में आया है इसका, यहां तक क्लियर है।
ठीक है फ्रेंड्स, बस इसको आपको आगे सॉल्व करना है, बाकी कुछ नहीं है। तो ये कितना आएगा, इसको आप सॉल्व करोगे तो ये कितना आएगा, ये कितना आएगा आपका, ये आपको पता है, यहाँ पे आप देख सकते हो 73 अगर आप 5 टाइम्स करोगे तो ये कितना आएगा, 15 और एक कैरी 35 और एक 36। तो यानी आपको दिख रहा है कि 71, 73 वन जा वन, सेवेंटी थ्री और 73 फाइव जा 365 आएगा। इन दोनों का आप डिवाइजन करोगे तो ये कितना आएगा, वन बाई फाइव। तो जितने हॉलीडेज एक साल में थे और जितने डेज एक साल में, इन दोनों का Ratio कितना आएगा, one is to five. Clear है? मतलब एक साल में लगभग one fifth of times, total times कितने थे हॉलीडे, इतनी छुट्टियाँ थी एक साल में। ठीक है, अब लास्ट वाला क्वेश्चन इंटरेस्टिंग है, ये बहुत प्रैक्टिकल एग्जांपल भी होगा आपके लिए कि आपने मान लीजिए कोई बिजनेस स्टार्ट किया और आपको पता है कि आपको आपका जो प्रॉफिट होगा किसी एक Ratio में आपको डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो आप कैसे करोगे। ठीक है, तो ये, ये लिख लीजिए, फिर उसके बाद मैं आपको ये लास्ट वाला क्वेश्चन समझा देता हूँ। इसको मैं मिटा देता हूँ। अभी लास्ट वाला देखिए, Ravi and Rani started a business and invested in money, invested money in ratio two is to three. तो इन्होंने जो पैसा लगाया था वो किस Ratio में था, रवि और रानी, इन दोनों ने जो स्टार्टिंग में पैसा लगाया था इसका आप Ratio लोगे तो ये टू बाई थ्री है। और एक साल के बाद इनको प्रॉफिट होता है चालीस हजार। ठीक है, यही तो दिया है इसमें चालीस हजार रुपए का। फिर ये क्या डिसाइड करते हैं, अभी ये चालीस हजार इन दो आपस में इनको बांटना तो पड़ेगा, तो कैसे बांटेंगे? तो इन्होंने डिसाइड किया कि ये जो क्या करेंगे, ये जो आ, ये जो प्रॉफिट है ये किस Ratio में डिवाइड करेंगे, जिस Ratio में इन्होंने इन्वेस्ट किया था, यानी किस Ratio में इन्होंने इन्वेस्ट किया था, इस Ratio में टू बाई थ्री। तो ऐसे प्रॉब्लम में आपको कैसे सॉल्व करना है, रवि का शेयर इधर लिखूँगा मैं और इधर लिखता हूँ रानी का। ठीक है, अब यहाँ पे टोटल कितने पार्ट्स हैं, दो प्लस तीन, तो यहाँ पे दोनों के डिनोमिनेटर में आप पाँच लिखिए। ठीक है, तो रवि का शेयर कितना बनेगा, दो पार्ट है उसका टोटल इसमें इन्वेस्टमेंट में, तो इसको दो पार्ट मिलेंगे। किस, कितने में से दो पार्ट मिलेंगे, जो टोटल पाँच पार्ट है उसमें से दो पार्ट। अगर पाँच में से दो इसको मिले तो रानी को कितना मिलेगा, तीन, जिसका कि इतना शेयर है। तो रवि का पैसा कितना हो जाएगा, टू बाय फाइव, किसका, चालीस हजार का टू बाय फाइव, और रानी का कितना हो जाएगा, थ्री बाय फाइव। तो इसका पैसा कैसे निकालेंगे हम, इसको टू बाय फाइव को चालीस हजार से मल्टीप्लाई कीजिए और थ्री बाय फाइव को चालीस हजार से मल्टीप्लाई कीजिए, सॉरी चालीस हजार ना, तो ये कितना आ जाएगा? ये आएगा आपका सोलह हजार, राइट। और ये सोलह हजार आएगा तो ये कितना आ जाएगा आपका? ये बनेगा चौबीस, ठीक है, चौबीस, सॉरी दो लाख चालीस हजार नहीं, एक जीरो ज्यादा लिख दिया मैंने, ऐसा करूंगा तो झगड़ा हो जाएगा रवि का और रानी का, ठीक है। तो रवि को कितना मिलेगा? सोलह हजार, और रानी को कितना मिलेगा? चार, सॉरी चौबीस हजार, ठीक है। क्लियर है? इसमें किसी को डाउट है? लास्ट वाला, लास्ट क्वेश्चन। सिंपली इसमें हमने क्या था, क्या किया था, ऐसे केस में क्या होता है, आपको यहाँ पे पूछा था कि रवि को कितना पैसा मिलेगा और रानी को कितना मिलेगा, ये हमें निकालना था। और इन्होंने डिसाइड किया था कि ये जो प्रॉफिट है चालीस हजार, ये इस Ratio में डिवाइड होगा। तो रवि को कितना मिलेगा? दो पार्ट मिलेंगे, लेकिन कितने पार्ट में से दो मिलेंगे? जो टोटल पार्ट है, और टोटल कितना है? टोटल है दो प्लस तीन पांच पार्ट है। तो रवि को कितना मिलेगा? पांच में से दो मिलेगा, क्योंकि उसका दो इन्वेस्टमेंट है, दो पार्ट। और रानी को कितना मिलेगा? तीन पार्ट, कितने में से? पांच में से। अब इन दोनों को अगर आप ऐड करोगे तो आपका ये पांच आ जाएगा, ठीक है। तो क्लियर है? इसको और एक तरीका है, आप इन दोनों को सॉल्व कीजिए, आ, मतलब इसका एक मेथड वन, ये एक तरीका है ट्रेडिशनल, और दूसरा क्या है कि टोटल जो पैसा होगा इस Ratio में डिवाइड होगा, यानी टोटल जो होगा आपका इस दोनों का जो एडिशन आएगा इसके मल्टीपल होगा। तो जरूरी नहीं कि हमेशा हो, बट इस मल्टीपल, मल्टीपल में होगा। तो दोनों को आप सॉल्व कीजिए तो ये कितना आएगा, T, two plus three five आएगा। फिर फाइव को फाइव से इसको डिवाइड कीजिए, तो फाइव से आप चालीस हजार को डिवाइड करोगे तो ये कितना आएगा, ये आएगा आठ हजार, आठ हजार, सॉरी अस्सी नहीं आठ हजार। तो एक पार्ट आपका कितना बन गया, पांच में से एक पार्ट आपका आठ हजार का। तो रवि को कितना मिलता है, दो पार्ट, दो पार्ट यानी कितना हो जाएगा रवि का, रवि का टू इंटू एट, ये कितना आएगा सोलह हजार। और रानी का कितना है, तीन पार्ट, तो एक पार्ट आठ हजार है, तो तीन पार्ट कितना हो जाएगा चौबीस हजार, ठीक है। इन दोनों का मल्टीप्लाई। अब धीरे धीरे इसको समझ जाओगे, जैसे हम आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, तो अभी नहीं आए तो कोई दिक्कत नहीं है। ये अगला सॉल्व कीजिए, अभी इसको सॉल्व कीजिए, ये पहला दूसरा वाला पहले सॉल्व कीजिए। Divide rupees sixty in the ratio of one is to two between Kriti and Kiran. आपको साठ रुपए दोनों के बीच में बांटना है, कैसे, one is to two ratio में, मतलब कृति को एक पार्ट जाना चाहिए और किरण को दो पार्ट जाने चाहिए। अब इसको डिवाइड कीजिए, पहले ये क्वेश्चन सॉल्व कीजिए।
बताइए क्या आएगा? कृति को कितना जाएगा? यहाँ पे कृति है और यहाँ पे किरण है। और आपको साठ रुपए दोनों में बांटने हैं। ठीक है, किस Ratio में बांटना है? वन इज टू टू ठीक है, टोटल पार्ट कितने हैं? तीन। तीन में से कृति को कितना मिलेगा और तीन में से रानी को कितना, सॉरी किरण को कितना मिलेगा? बताइए कितना आएगा? कृति को मिलेगा एक पार्ट और किरण को कितना मिलेगा? दो पार्ट। तो कृति को कितना मिलेगा? वन बाय थर्ड किसका? साठ रुपए का। और किरण को कितना मिलेगा? टू बाय थर्ड किसका? साठ का। यानी कृति को कितना मिलेगा? बीस रुपया। और किरण को कितना मिलेगा? इसको अगर बीस मिला है टोटल में से तो किरण को कितना मिलेगा? चालीस रुपया। है ना? क्लियर है फ्रेंड्स? इसमें किसी को डाउट है? ये क्लियर है? चलिए फिर ये ऊपर वाला सॉल्व कीजिए। ये ऊपर वाला, there are 45 persons working in office, if number of female is 25, remaining are males, find the ratio of, किसका ratio? Number of female to number of males, number of males to number of females. ठीक है, अभी पहला वाला क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। एक ऑफिस है, ऑफिस में क्या है, टोटल लोग कितने हैं? 45। ठीक है, अभी इस 45 में से 25 जो है वो क्या है? फीमेल है, एफ फॉर फीमेल। अगर 25 फीमेल है तो मेल कितने आएँगे? मेल कितने आएँगे? 20। कैसे निकालोगे आप? ये 20 कैसा आया? 45 में से ये 25 माइनस कीजिए तो आपका ये 20 आएगा। तो पहला आपको क्या पूछा है? पहला question A, number of ratio किसका? Number of female to number of males, यानी फीमेल का Ratio मेल के साथ कितना है? तो फीमेल कितने? 25, मेल कितने? 20, तो ये कितना बनेगा? फाइव बाई फोर। और बी में आपको क्या पूछा है? Number of males to number of females, इसका उल्टा, तो नंबर ऑफ मेल कितने हैं? मेल का फीमेल के साथ, तो मेल कितने? 20 और फीमेल कितने? 25, तो ये कितना आएगा? फोर बाई फाइव। क्लियर है? क्या दिया है? Present age of father is 42 years and that of his son is 14 years. जो उसके पापा है उसका, उनकी उम्र है 42 इयर्स और उन, आ, उनका जो लड़का है उसकी क्या है? 14 इयर्स। तो आपको पूछा है Ratio, तो इसको मैं लेता हूं, फादर का एज है 42 और सन का एज है 14।
तो आपको पूछा है कि इनका Ratio, तो पहला क्वेश्चन है ए, इनका जो प्रेजेंट एज है, मतलब अभी की जो उम्र है किसकी, पापा की, और प्रेजेंट एज उसके लड़के का, इन दोनों का आपको क्या करना है, Ratio लेना है। तो आपको एफ और सन का Ratio लेना है। तो ये कितना आएगा, 42 को 14 से डिवाइड कीजिए तो ये कितना आएगा, थ्री बाई वन, ठीक है। बी में क्या पूछा है, the age of father to the age of son when son was 12 years old. आपको पूछा है कि एज ऑफ फादर Ratio कितना, age of father to the age of son, मतलब दोनों के एज का Ratio लेना है। कब, जब लड़के की यानी सन की उम्र कितनी थी, 12 साल, तो अभी उसकी उम्र क्या है, अभी उसकी 14 साल है। तो 12 साल कब होगी, 2 साल पहले, यानी कि आपको क्या करना पड़ेगा, इसको 2 साल पीछे जाना पड़ेगा। तो इसकी जो 12 साल की उम्र, यानी कि अभी इसकी उम्र क्या है, 14 साल, और आपको पूछा है कि 12 साल, जब लड़के की उम्र 12 साल थी तब फादर की उम्र क्या होगी, यानी आज से 2 साल पहले, यानी कि हम 2 साल अगर पीछे गए, 2 इयर्स बैक, है ना, अभी 14 साल है तो 2 साल पहले इसकी उम्र क्या होगी लड़के की, 12 साल, और 2 साल पहले अभी उसके फादर की उम्र कितना है, 42, तो 2 साल पहले इसके पापा की उम्र क्या होगी, इसमें से 2 घटा दो तो कितना आएगा, 40, बराबर। तो जब लड़का 12 साल का था तब पापा की उम्र थी 40, तो इनका आपको Ratio पूछा है, यानी अब फादर और सन का Ratio, तो फादर की उम्र थी 40 और इसकी थी 12, ठीक है। तो ये कितना आएगा, 20 बाई सिक्स, और इसको हम स्मॉल करेंगे यानी 2 से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, 10 बाई थ्री, ठीक है। तो कितना है, 10 by three, three is to one nine, ten by three. अच्छा पहला वाला थ्री इज टू वन है, ठीक है। Age of father after 10 years to the age of son after 10 years, मतलब आज से 10 साल बाद पापा की उम्र क्या होगी और आज से 10 साल वो लड़की की उम्र क्या होगी, तो इन दोनों का Ratio, ठीक है। तो इसको मैं मिटा देता हूं ताकि हमें यहाँ पे जगह मिले थोड़ी, ठीक है। तो अभी आज से 10 साल, आज फादर की एज है 42, तो 10 साल बाद क्या होगी, उसमें 10 ऐड हो जाएगा तो कितना बनेगी, 52। लड़के की कितनी है, 24, सॉरी, अ, 14, तो आफ्टर टेन इयर्स, दस साल बाद फादर की उम्र क्या होगी? दस इसमें ऐड हो जाएगा, बराबर। और लड़के की क्या होगी? अभी जो उम्र है इसमें दस साल ऐड हो जाएँगे, तो ये कितना बनेगा? ट्वेंटी फोर। तो अब इन दोनों का Ratio पूछा है, तो fifty two divided by twenty four, तो ये twenty, twenty six by twelve, right. इसको और रिड्यूस करेंगे तो क्या बनेगा? थर्टीन बाय सिक्स, ठीक है, ये Ratio बनेगा। लास्ट वाला डी वाला आप सॉल्व कीजिए, डी वाला आप सॉल्व कीजिए एज अ होमवर्क, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अभी ये क्वेश्चन है, अभी ये जो सेम जो मनी का पैसा है, mother wants to divide rupees thirty six between her daughters Shreya and Bhumika in the ratio of their age. तो ये जो थर्टी सिक्स रुपए है उनकी माँ इन दोनों के बीच में बांटना चाहिए थी, किसके? श्रेया और भूमिका के बीच में। लेकिन किस Ratio में बांटेगी? जिनका कि उनके जो एज है, तो एज का जो Ratio आएगा उसके Ratio, Ratio में बांटेगी, ठीक है। तो श्रेया की, तो age of Shreya is fifteen years and age of Bhumika is twelve years. Find the, find how much Shreya and Bhumika will get. तो इनका एज श्रेया का कितना है? पंद्रह साल और भूमिका का कितना है? बारह साल। तो इनके एज का Ratio कितना आएगा? एज Ratio कितना आएगा? श्रेया और भूमिका का एज का Ratio कितना आएगा? पंद्रह बाय बारह कीजिए, है ना। तो ये कितना आएगा? फाइव बाय फोर, तीन से डिवाइड करेंगे, बराबर। अभी ये जो थर्टी सिक्स रुपीज है ये किस Ratio में जाएँगे? इस Ratio में। तो श्रेया को कितना मिलेगा? श्रेया को कितना मिलेगा? श्रेया को कितना मिलेगा इसके एज के हिसाब से? पाँच पार्ट मिलेंगे। कितने में से? टोटल कितना है? पांच प्लस चार, नौ में से पांच मिलेंगे। और भूमिका जो है इसको कितना मिलेगा? चार पार्ट। कितने में से? टोटल नाइन में से। और फाइव बाय नाइन किसका? थर्टी सिक्स का। तो नाइन फोर जार थर्टी सिक्स और फाइव इंटू फोर कितना आ जाएगा? बीस रुपया श्रेया को मिलेगा। अगर छत्तीस में से बीस रुपया इसको मिल रहा है तो भूमिका को कितना मिलेगा? सॉल्व करने की भी जरूरत नहीं, कितना मिलेगा? थर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी यानी सोलह रुपए इसको मिलेगा। इससे भी सॉल्व करेंगे तो वही आंसर आएगा, ठीक है।
थर्टीन बाय फाइव नहीं सुधा, ये पहले का आंसर था क्या? ओके, यस, आई होप कि ये आज का एग्जाम्पल आपको समझ में आए होंगे सारे, और जो बाकी जो है ये हम आगे आने वाले सेशन में सीखेंगे। तब तक के लिए ये दो आप एग्जाम्पल स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। ये आपके है, out of 1800 students in a school, six, uh, 750 opted for basketball, 800 opted for cricket and remaining opted for table tennis. If a student can opt only one game, find the ratio. ठीक है, तो जो क्वेश्चन दिया उसको सॉल्व करना है और हर एक स्टूडेंट सिर्फ एक ही खेल खेल सकता है। ठीक है, तो 750 लोग बास्केटबॉल, 800 लोग क्रिकेट, तो रिमेनिंग जो बचने वाले वो क्या खेलेंगे, टेबल टेनिस। तो कितने लोग होंगे वो, 250, राइट, 250 कैलकुलेट कीजिए कितने आ जाएंगे। तो वो लोग टेबल टेनिस खेलेंगे। फिर आपको Ratio पूछा है, बास्केटबॉल खेलने वाले स्टूडेंट और टेबल टेनिस खेलने वाले स्टूडेंट, इनका Ratio, क्रिकेट खेलने वाले स्टूडेंट और बास्केटबॉल खेलने वाले स्टूडेंट, जो स्टूडेंट बास्केटबॉल खेलते हैं उनका टोटल स्टूडेंट के साथ Ratio। तो ऐसा एक दो क्वेश्चन में थोड़ा चेंज होगा, बस बाकी कुछ नहीं। ठीक है, और ये लास्ट क्वेश्चन है, cost of a dozen pens is rupees 180, the cost of 8 ball pen is 56, find the rest of cost of a pen to the cost of a ball. तो आपको एक पेन का कीमत और एक बॉल का कीमत, इनका Ratio निकालना है। ठीक है, तो आपको पहले एक पेन का कीमत निकालना पड़ेगा। एक डजन में कितने पेन होते हैं, 12, तो एक पेन का कीमत कितना आएगा, 180 डिवाइडेड बाय 12। और ये बॉल पेन है, 8 पेन का 56 है, तो एक पेन का कितना आएगा, 56 बाय 8। तो दोनों से आपको एक पर मिलेगा, फिर आप इसको सॉल्व करोगे। ठीक है, सो I guess आज के लिए यही रुकते हैं। इन दोनों क्वेश्चन को आप सॉल्व करके रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, जिसको कि और हम Ratio के बारे में सीखेंगे। फिर इसमें आता है एक पार्ट रहता है Proportion, ठीक है, फिर इसमें होता है डायरेक्ट और इनवर्स। ठीक है, ये भी चीजें हम सीखेंगे। सो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय भीम।